Welcome to IR-FAN IAS ACADEMY NCERT। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं chapter 5 NCERT class 6 history. Okay, तो जिसकी हेडिंग है kingdoms, kings and an early republic. Okay, kingdoms के बारे में पढ़ेंगे, इस-, उनके किंग्स के बारे में पढ़ेंगे और उस वक्त कैसी रि-, अ, व्यवस्था थी गवर्नमेंट की, उसके बारे में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। Okay, election day, election day है, आज का दिन है। तो शु-, Shankaran woke up to see his grand, grandparents all ready to go and vote. वो उसने क्या देखा कि उसके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, वो तैयार हो रहे हैं और जा रहे हैं बाहर, क्या करने के लिए, वोट करने के लिए। तो they wanted to be the first to reach the polling booth, और वो चाहते हैं कि सबसे पहले वो पोलिंग बूथ पर पहुंच जाए। Why Shankaran wanted to know, Shankaran जानना चाहता था कि why were they so excited, वो इतने ज़्यादा एक्साइटेड क्यों हैं वोट करने के लिए। Somewhat impatiently his grand, grandfather explain, उसके ग्रैंडफादर ने कहा कि we can choose our own rulers today, आज हम अपने रूलर्स को चूज कर सकते हैं, इलेक्ट कर सक-, कर सकते हैं, because today is election day, आज इलेक्शन का दिन है, इसीलिए हम बाहर जा रहे हैं वोट करने के लिए। आज अपने रूलर्स को या लीडर्स को आज हम चुन सकते हैं। ओके, तो अब how some men became rulers, तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि लोग कैसे रूलर्स बनते हैं। तो इसका आंसर ये है कि चूसिंग लीडर्स और रूलर्स बाय वोटिंग, हम वोट करने करके अपने लीडर्स को या रूलर्स को चूज, चूज करते हैं या चुनते हैं या इलेक्ट करते हैं। Is something that has become common during the last 50 years और सो ऑन और, और सो इसके यानी कि 50 साल से ये चला आ रहा है, ये कॉमन, कॉमन बन चुका है कि हम लोगों को वोट कर, करके ही चुनते हैं। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि how did men become rulers in the past. ये तो रहा प्रेजेंट का मामला कि हम आज के वक्त में वोट करते हैं, वोट करके लोगों को चुनते हैं और उनको एस-, या तो असेंबली में भेजते हैं या तो पार्लियामेंट में भेजते हैं और वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। लेकिन पास्ट में लोग कैसे रूलर्स बनते थे उसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। Some of the rajas we read, we read about in the chapter 4 were probably chosen by the jana. तो लोग जो है जना किसको कहा जाता है, जना कहा जाता है पीपल को, जो लोग हुआ करते हैं उनके द्वारा जो है राजा को चुना जाता था। हमने चैप्टर 4 में पढ़ लिया है। लेकिन but around 3000 years ago, लेकिन 3000 साल पहले की क्या बात है कि we find some changes taking places in the taking place in the ways in which rajas were chosen. कि अब जो है कि जो चो, चो, एक कई चेंजेस हमने देखा कि उसमें जो है कि राजास को चूज़ करने का तरीका बदलता गया। तो वो तरीका क्या रहा है, हम आगे पढ़ते हैं। Some men now became recognise as rajas by performing very big sacrifices. क्या हुआ कि अब राजा हम उन्हें चुना करते थे, अब उन्हें हम राजा उन्हें बना दिया करते थे जो बहुत ही बड़ा सेक्रीफाइस कर परफॉर्म करते थे, जैसे कि अश्वमेध और हॉर्स सेक्रीफाइस। हॉर्स सेक्रीफाइस किया करते थे, वाज वन सच रिचुअल, एक एक रिचुअल हुआ करती थी। और इसके ज़रिए क्या होता था कि a horse was let loose to wander freely, वो एक राजा को छोड़ दिया जाता था, आई मीन एक हॉर्स को, घोड़े को छोड़ दिया जाता था। It was guarded by the raja's man, और ये राजा के लोग उसके साथ चले जाया करते थे। If the horse wander into the king kingdoms of other rajas, अगर दूसरे राजा के किंगडम्स में अगर वो घोड़ा इंटर कर जाता था तो अब उसको ये समझा जाता था कि अगर दे स्टॉप्ड इट, अगर वो राजा को, वो हॉर्सेस को अगर उसने रोक दिया, स्टॉप कर दिया, तो दे हैड टू फाइट। आप इस तरह से समझें कि ये राजा ए है, राजा बी का ये किंगडम है, ओके, और ये राजा ए का किंगडम है। राजा ए ने जो है अपना एक हॉर्स जो है छोड़ दिया। जब ये जो है दूसरे किंगडम में जाता है, अगर यहाँ का राजा इसे घोड़े को रोक देता है और स्टॉप कर देता है, तो फिर इसका मतलब ये होता है कि ये जंग लड़ने के लिए राजा बी जो है राजा ए से तैयार है। तो राजा ए राजा बी से जंग लड़ना पड़ता था अगर वो स्टॉप कर देता था घोड़े को। लेकिन अगर ये होता था कि if they allowed the horses to pass, अगर वो राजा बी जो है वो अलाउ कर दे कि हाँ भाई तुम आ जाओ क्योंकि तुम राजा ए बहुत बहादुर है और पावरफुल है, हम उससे जंग तो नहीं लड़ पाएँगे, तो वो उसको एक्सेप्ट कर लेता था। जिसकी वजह से होता क्या था, who wanted to perform the sacrifice was strong, okay, it meant, इसका मतलब ये होता था कि दैट दे एक्सेप्टेड, वो इसकी अपनी टेरिटरी को उसको दे देता था। और the raja who wanted to perform the sacrifice was stronger than them, उससे दूसरों से वो स्ट्रॉन्गर होता था क्योंकि उसके जो सेक्रीफाइस होते थे वो बहुत ही मजबूत होते थे। तो these rajas were then invited to the sacrifice, जब वो सेक्रीफाइस का जब वक्त आता था तो वो उन राजाओं को इनवाइट किया जाता था, which was perform by specially trained priest. तो वो जो है कि जो सेक्रीफाइस परफॉर्म किसके द्वारा किया जाता था, ट्रेंड प्रीस्ट, यानी जो अच्छे पुजारी हुआ करते थे उसी काम के लिए वो रहा करते थे, तो उन्हीं प्रीस्ट के द्वारा जो है इसको परफॉर्म किया जाता था। Who were rewarded by gift with gifts, तो उन प्रीस्ट को क्या किया जाता था, गिफ्ट रिवार्ड किया जाता था, दिया जाता था। The raja who organise the sacrifice, जो राजा सैक्रिफाइस को ऑर्गेनाइज करता था, was recognise as being very powerful, तो उसको बहुत ही पावरफुल समझा जाता था। And all those who came to, came brought gifts for him, तो जो लोग यहाँ पे आते थे उस सेरेमनी में तो उसके लिए गिफ्ट वगैरह भी लाया करते थे। Okay, the raja was a central figure in these rituals, तो वो राजा जो था वो इस रिचुअल के बीच का फिगर हुआ करता, सेंटर फिगर हुआ करता था। He often had a special seat, उसको जो है कि स्पेशल सीट पे बैठाया जाता था, और थ्रोन या तो फिर जो है कि टाइगर स्किन के ऊपर उसको बैठा दिया जाता था। हिज कैरियोटियर, उसके जो कैरियोटियर होते थे और जो कि उसके कैंपेनियन होते थे, ओके, वो देखा करते थे बैटल, बैटल फील्ड वगैरह को, वो देख बैटल फील्ड वगैरह को देखा करते थे। ओके, विटनेस his exploits, उसके एक्सप्लॉइट्स को देखा करते थे। वो chanted tales of his glory, उसकी बहादुरी, उसकी ग्लोरी की वो, बस उन लोगों को सुनाया करते थे। His relatives specially his wives and sons, उसके जो रिलेटिव्स थे स्पेशली उसकी वाइफ या उसके जो बच्चे थे वो लोग जो है कि क्या करते थे, had to perform a variety of minor rituals, वो माइनर रिचुअल्स को भी परफॉर्म करते थे। The, the other rajas were simply, uh, spectators, okay, who had to sit and watch the performance of the sacrifice. वो sacrifice के परफॉर्मेंस को देखा, देखते थे और वो जो है कि वो बैठा वहाँ पे उनको बैठना पड़ जाता था। Priest से perform the rituals including the sprinkling sacred water, और जो है कि जो पवित्र, अ, वाटर हुआ करते, सैक्रेड वाटर हुआ करता था, तो वो प्रीस्ट जो है कि उस, उस राजा के ऊपर छिड़क दिया करते थे। Okay, the ordinary people, okay, the Vaish Vaishyas also brought gifts, वो लोग जो ऑर्डिनरी पीपुल हुआ करते थे, विश या वैश्या होते थे, वो लोग भी यहाँ पर आते थे गिफ्ट लेकर। Okay, however some people such as those who were regarded as Shudras, जो शूद्रा हुआ करते थे, आ, तो उन लोगों को जो है कि अलाउ नहीं था कि वो लोग उस सेरेमनी में आकर पार्टिसिपेट करें। वह एक्सक्लूडेड फ्रॉम मेनी रिचुअल्स, बहुत से रिचुअल्स से उनको एक्सक्लूड कर दिया गया था। किसके द्वारा? प्रीस्ट के द्वारा। वो लोग कहा करते थे कि वो लोग अशुद्ध हैं, वो लोग जो है कि पोल्यूटिंग पर्सन हैं, तो उन लोगों को आने नहीं दिया जाता था। ओके, अब उस वक्त ना वर्ण सिस्टम का भी मामला चल रहा था। वर्ण सिस्टम क्या है इसके बारे में हम आगे जानकारी हासिल करते हैं कि we have many books that that were compose in North India. बहुत सी किताबें जो है कंपोज की गई थी नॉर्थ इंडिया के अंदर, specially in the areas drained by the Ganga and the Yamuna. ये गंगा और यमुना के बीच के आसपास में जो भी एरियाज थे उस वहाँ पे ही वहाँ पे बहुत सी किताबों को कंपोज किया गया था। Okay, these books are often called लेटर वैदिक। ओके, और इन सारी किताबों को क्या कहा गया? लेटर वैदिक, क्योंकि हमने वैदिक काल में पढ़ा था क्या, वैदिक एरा में हमने ऋग्वेद के बारे में पढ़ा था, लेकिन वैदिक एरा के बाद का जो एरा चला उसको हम लेटर वैदिक कहते हैं, बिकॉज दे वर कंपोज। और वो लोग क्या कंपोज करने लगे थे, तो वो लोग कंपोज करते थे, क्या कंपोज किया था उन्होंने? सामवेद को, फिर यजुर्वेद को, फिर अथर्ववेद को, as well other others other books, अलग अलग किताबों को उन लोगों ने कंपोज कर दिया था। लेटर वैदिक काल की बात हो रही है। Okay, this were compose by priest, और ये किसके द्वारा कंपोज किया गया था? प्रीस्ट के द्वारा। और and describe how, how rituals were to be perform, कि किस तरीके से रिचुअल्स को परफॉर्म किया जाता था। They also, okay, they also contain rules about society, उन्होंने सोसाइटी के बारे में भी रूल्स वगैरह बनाया हुआ था। कौन? प्रीस्ट वगैरह ने, कि किस तरीके से वर्ण सिस्टम, ये इसी वजह से सोसाइटी के अंदर वर्ण सिस्टम चलना शुरू हो गया था। They, there was several different groups in society at this time, अलग-अलग प्रकार के ग्रुप्स उस वक्त जो है सोसाइटी के अंदर, अ, पैदा हो गए थे। प्रीस्ट एंड वॉरियर्स, जैसे कि प्रीस्ट हो गए, वॉरियर्स हो गए, वॉरियर्स हो गए, फार्मर्स हो गए, हर्डर्स हो गए, ओके, एंड ट्रेडर्स से, traders, craft person, labourers, fishing folk, forest people, okay, इतने ज़्यादा ग्रुप उस वक्त आ गए थे। Some priest and warriors were rich, अब प्रीस्ट और वॉरियर्स जो होते थे, राजा होते थे, प्रीस्ट वगैरह, इन लोगों को जो भी माल आता था, जो भी पैसे जंग में जीत कर लोग लेकर आते थे, तो कुछ पैसे जो है कि प्रीस्ट को दे दिया जाता था वॉरियर का, जिसकी वजह से वो लोग ज़्यादा रिच हुआ करते थे। As as were person, okay, as some farmers and traders, कुछ ऐसे भी थे जो फार्मर्स और ट्रेडर्स भी अमीर हुआ करते थे। Others including many herders, craft persons, okay, labourers, fishing folk, hunters, gatherers were poor, ये लोग बहुत ही ज़्यादा पुअर हुआ करते थे, गरीब होते थे। The priest divided people into four groups, और जो प्रीस्ट थे उन लोगों ने लोगों को कितने भाषों, कितने भागों में बांट दिया था? चार भागों में, चार ग्रुप में लोगों को बांट दिया था, जिसको हम कहते हैं वर्णास कहते हैं। अकॉर्डिंग टू देम, इस वर्णा के सिस्टम के अकॉर्डिंग क्या था कि each varna had to different set of functions, उनके अलग-अलग सेट ऑफ फंक्शंस होते थे कि काम के का, काम काज के आधार पर लोगों को डिफरेंट, अ, लोगों को बांट दिया गया था। The first varna was that of the Brahmin, जो सबसे पहला, अ, वर्णा सिस्टम था, उस सिस्टम में सबसे पहला जो, अ, वर्णा था उसको हम ब्राह्मण कहते हैं। Brahmin were expected to study and teach the Vedas, जो ब्राह्मण थे उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता था कि भाई वो स्टडी कराएंगे वेदास को, ये करेंगे या तो फिर टीच कराएंगे वेदास को, okay, and perform practices and receive gifts, तो उन लोग सेक्रीफाइस वगैरह को परफॉर्म करते थे एंड गिफ्ट वगैरह भी लेते थे।
In the second place were the rulers. और जो से, जो सेकंड पे प्लेस था, आप ऐसे समझे कि ये है प्रीस्ट, ये है रूलर्स, ये प्रीस्ट हैं, ओके, ये रूलर्स हैं, और यहाँ पे फिर आप आ जाएंगे तो क्षत्रिय, ओके, उसके बाद जो है वैश्य। इस तरह से ये वर्ण सिस्टम बना हुआ था। तो सेकंड क्या था? सेकंड था कि okay, in the second place were the rulers also known as a Kshatriya. उनको क्या कहा जाता है? क्षत्रियास कहा जाता था। They were expected to fight battle से उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो बाइट बैटल को फाइट करेंगे और लोगों को प्रोटेक्ट करेंगे। The third were the Vaishya और द वैश्यास। थर्ड क्या थे? या तो वैश्य या तो वैश्यास उनको कहा जाता था। They were expected to the to be farmers, herders and traders. वो तो या तो फार्मर हुआ करते थे या ट्रेडर्स या हर्डर्स हुआ करते थे। But the Kshatriyas and Vaishyas, जो क्षत्रियास एंड वैश्यास होते थे वो सेक्रीफाइस को परफॉर्म करते थे। Okay, last were the Shudras. ये तो समझ लीजिए हज़ारों सालों तक इनके साथ डिस्क्रिमिनेश डिस्क्रिमिनेशन होता रहा है सोसाइटी के अंदर। ये शूद्रास जो थे उनको ये माना जाता था कि who hired to serve the other three groups. Okay, जो जो ब्राह्मण थे, जो क्षत्रिय थे, जो वैश्य थे, उनको वो सर्व करते थे, उनकी नौकरी करते थे। Could not perform any ritual, वो किसी भी रिचुअल्स को परफॉर्म नहीं कर सकते थे। Often women were also grouped with the Shudras. और वीमन की स्थिति ये भी थी, जो महिलाएं थी उनकी स्थिति ये थी कि वो भी शूद्रास की कैटेगरी में इंक्लूड कर दी जाती थी। But both women and Shudras were not allowed to study the Vedas. अब देख लीजिए कितनी बड़ी बात है कि जो शूद्रा या वीमन होते थे उनको वेदास को पढ़ने की अनुमति नहीं प्रदान की गई थी। The priest also said that this groups were decided on the basis of the birth. Birth के यानी कि जन्म के आधार पर उन ग्रुप को डिसाइड डिवाइड कर दिया गया था। ये प्रीस्ट का कहना होता था, जो पुजारी होते थे उनका कहना था कि जन्म के आधार पर लोगों की लो, लोगों को बांटा जाए। For example if one's father and mother were Brahmin, अगर किसी की माता या पिता ब्राह्मण हैं, one would automatically become a Brahmin, तो वो ऑटोमेटिकली ब्राह्मण हो जाएगा। Okay, and so on. Later अगर वो क्षत्रिय का बेटा है तो क्षत्रिय ही बनेगा, अगर शूद्र का बेटा है तो वो शूद्र ही रहेगा। इस तरीके से वर्ण सिस्टम चलता रहा, चलता आ रहा था। लेटर दे क्लासीफाइड, अब बाद में इसको जो है कि सम पीपल्स को अनटचेबल घोषित कर दिया गया था कि भाई ये अनटचेबल हैं, उनको अनटचेबल की कैटेगरी में रख दिया गया था। अनटचेबल का मतलब ये है कि लोग उनसे जुड़ते नहीं थे, उनको बुलाते नहीं थे, उनसे दूर रहते थे। गांव के अंदर वो लोग को एंट्री नहीं होती थी, गांव के बाहर उन लोगों को रहने के लिए जगह दी जाती थी। अगर वो गांव के अंदर एंट्री करते थे तो फिर उनको जो है कि घंटा बजाकर उनको गांव के अंदर एंट्री करने की अनुमति दी गई थी। ओके, इस तरह से अनटचेबल। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब हमारा देश आज़ाद हुआ, उसके बाद जो है कि हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को रिटर्न, राइट रिटर्न किया गया तो उस वक्त क्या हुआ था कि इस आर्टिकल 17 में अनटचेबल को इलीगल करार कर दिया गया। Okay, this included some craft person, इसमें कौन कौन से क-, कुछ क्राफ्ट पर्सन थे, हंटर्स थे एंड गैदरर्स, उनको टच अनटचेबल के रूप में देखा जाना शुरू कर दिया गया था। As well people who helped, और ऐसे भी लोग थे जो बरियल परफॉर्म करते थे या क्रीमेशन से वगैरह परफॉर्म करते थे, उन लोगों को भी इसी कैटेगरी में यानी कि अनटचेबल की कैटेगरी में रख दिया गया था। The priest से, और ये सारी की सारी चीज़ें कौन बनाता था, प्रीस्ट ही बनाते थे। Priest said that contact with these groups was polluting. अब देखिए उस वक्त कितनी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन थी कि उस वक्त के जो प्रीस्ट कह दिया करते थे वही बात हो जाया करती थी कि उन लोगों को पोल्यूटिंग समझा जाता, पर्सन समझा जाता था। ब-, बट लेकिन क्या हुआ कि कुछ ऐसे भी इंडिया के सब, सब कॉन्टिनेंट में ऐसा भी कुछ हुआ कि कुछ लोग उसको मानते नहीं थे। जैसे कि many people did not accept the system of varnas, varna के जो सिस्टम थे उसको बहुत से लोग नहीं मानते थे। Laid down by the Brahmin, जो कि ब्राह्मण के द्वारा लिखा गया था। Some kings, uh, thought okay they were superior to the priest. वो लोग कुछ ऐसे भी किंग्स थे जिनको ये लगता था कि भाई हम प्रीस्ट से ज़्यादा सुपीरियर हैं, क्योंकि भाई लड़ने का काम हम ही करते हैं, प्रजा को खाना खिलाने का काम हम ही करते हैं, तो प्रीस्ट कैसे जो है कि सुपीरियर हो सकते हैं, सुपीरियर तो राजा को होना चाहिए। तो कुछ ऐसे राजा थे जो अपने आप को समझते थे कि भाई हम सुपीरियर हैं to the priest. Other, others belong to, others felt that birth could not be the basis of dividing which varna, deciding which varna people belong to. Okay, तो यहाँ पे बहुत से लोगों को ये भी लगता था कि भाई ये कैसे हो सकता है कि बर्थ के आधार पर, जन्म के आधार पर आप किसी को, किसी को किसी से बांट देंगे। Okay, besides some people felt that there should be no differences amongst people based on occupation. तो बहुत से लोगों को ये भी लगता था कि भाई हर एक बंदे को, बंदे को आप इक्वल समझें और इक्वल सोसाइटी बनाने की कोशिश करें, उनमें कोई भी डिफरेंसेस नहीं होनी चाहिए उन लोगों के बीच में। Okay, others felt, uh, that everybody should be able to perform rituals, हर एक को, हर एक को रिचुअल को परफॉर्म करने का अधिकार दिया गया था। एंड वो बहुत से लोग अदर लोग भी ये समझते थे। And others condemn the practice of untouchability, बहुत से लोग ऐसे भी थे जो अनटचेबिलिटी को की प्रैक्टिस को, आ, क-, को बहुत बुरी तरह से कंडेम करते थे। ओके, कहते थे भाई ये अनटचेबिलिटी क्या चीज़ होती है, हर एक इंसान, हर मनुष्य जो है कि ईश्वर का संतान है, तो भी उसको बराबर का सम्मान देना चाहिए। तो अनटचेबिलिटी वगैरह बहुत से लोग नहीं परफॉर्म करते थे। Also there were many areas in the subcontinent such as The north east, north east जो एक एरिया है उस एरिया में इन सारी चीज़ों को परफॉर्म नहीं किया जाता था। Where social and economic differences were not very sharp, बहुत ही शार्प में तरीके से इन इकोनॉमिक या सोशल डिफरेंसेस को नहीं किया जाता था। और वो वहाँ पे क्या होता था कि where the influence of the priest was limited, वहाँ पे जो प्रीस्ट होते थे उनके जो इन्फ्लुएंस होते थे वो बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड थे। ओके, यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है, देखें जब भी आप ये क्योंकि सिक्स क्लास की बुक है तो सिक्स क्लास की NCERT में आपको थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे बताया जाएगा, जै-, जैसे जैसे आप क्लास में ऊपर जाएंगे आपको वैसे वैसे एक्सप्लेन किया जाएगा और आने वाले वक्त में आप बहुत कुछ इससे इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। तो NCERT को आप आराम से पढ़ें। ओके, NCERT को आप आराम से पढ़ें, आपको धीरे-धीरे बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन आप, आप चाहेंगे कि आज ही इस इसी क्लास में सब कुछ बता दिया जाए तो ये आप, आप जो है कि हो सकता है कि इंटेलिजेंट हो, लेकिन ये जो थाउजेंड्स ऑफ फ्रेशर या बिगनर्स हैं उनके लिए ये, अ, वीडियोस बनाया जा रहा है। Okay, why did people oppose the system of varnas? जाहिर सी बात है वर्ना सिस्टम को अपोज इसलिए करते थे कि हर एक बंदा ये समझता था कि भाई हर एक बंदा एक दूसरे के बराबर है। ओके, अब, अब जो है वह जनपदास, देखिए जब आप हिंदी पढ़ेंगे तो इसको जनपद कहेंगे, लेकिन जब इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो इसको जनपदा कहेंगे। ओके, तो जनपदास क्या है कि उसमें जो राजा हुआ करते थे वो परफॉर्म करते थे बहुत बड़े बड़े सेक्रीफाइस को। ओके, जिसकी वजह से उनको बहुत ही बड़ा राजा समझा जाता था जनपदा का, रादर देन जन, जनास। जनास मतलब पीपल होते थे। ओके, जना से ज़्यादा उनको बहुत ही ज़्यादा पावरफुल समझा जाता था क्योंकि वो बड़े बड़े, अ, सेक्रीफाइस को परफॉर्म करते थे। The raja who perform the big, uh, big these big sacrifices were, uh, now recognized as being rajas of Janpadas rather than Jana. Okay, इसको जब इंग्लिश में हिंदी में पढ़ेंगे तो इसको जन जन पढ़ेंगे, लेकिन जैसे ही आप इंग्लिश कहेंगे तो जनास कहेंगे। तो इंग्लिश और हिंदी के जो प्रोनाउंसिएशन है, उच्चारण, वो अलग हो जाते हैं। The word Janapada literally means the land where the Rajana set its foot and settle down. जनपद, अब जो है कि इनका मतलब बता दिया गया कि जनपद का मतलब क्या होता है। जनपद का लिटरली मीनिंग ये होती है कि जो लोग जो लोग ऐसे धरती पे जो लोग आते हैं, आने के बाद वहाँ पे सेटल हो जाते हैं, तो ऐसी धरती को वो लोग जनपदा कहना शुरू कर देते हैं। Some important Janapadas are shown on map 4। तो कुछ ऐसे भी जनपदास हैं जिनको मैप 4 में दिखाया गया है 49 पेज पर। ओके, अब आप आगे ये पढ़ें कि जो archaeologist have excavated a number of settlements in this Janapadas. जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं, आर्कियोलॉजिस्ट कौन होता है? आर्कियोलॉजिस्ट होता है जो चीज़ों को खोज, पुरानी चीज़ों की स्टडी करता हो, पुरानी चीज़ों को फाइंड आउट करता हो, उसको आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। तो आर्कियोलॉजिस्ट ने कुछ एक्सकेवेट किया गद, को खुदाई की। खुदाई करने के बाद क्या देखा कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि पुराना किला इन दिल्ली में है, हस्तिनापुर जो है कि मेरठ में है, और अतरंजी ख-, अतरंजी खेरा जो है वो कहाँ पे, एटा में है। तो ये दोनों जो है मेरठ में और, अ, जो एटा में, ये जो कहाँ पड़ते हैं, उत्तर प्रदेश में आते हैं। They found that people lived in huts. उन्होंने क्या देखा कि वहाँ पे, वहाँ के जो लोग रहा करते थे वो लोग हट्स में, झोपड़ी में रहा करते थे, या तो वो अपने साथ और अपने साथ क्या रखते थे, kept, kept cattle as well as other animals. वो लोग अपने साथ कैटल्स रखते थे और अदर एनिमल्स रखते थे। तो देखिए क्वेश्चन इस तरह से बन सकता था कि भाई जो पुरानी, पुराना, पुराना किला है या तो फिर हस्तिनापुर में जो मेरठ है वहाँ पे जो एक्सकेवेशन, एक्सकेवेशन हुआ है तो वहाँ पे क्या चीज़ पाया गया। तो भाई वहाँ पे ये पाया गया कि वहाँ पे लोग हट में रहा करते थे और वो लोग किस जानवर की, के, को पालते थे, वो लोग कैटल वगैरह को या अदर एनिमल वगैरह को पालते थे। They also grow a variety of crops, अलग अलग प्रकार के जो है कि क्रॉप्स को वो लोग ग्रो करते थे, उसको उगाया करते थे, जैसे कि राइस है, वीट है, बार्ले है, पल्सेस है, शुगर केन है, सेसम है एंड मस्टर्ड है। तो इन सारी चीज़ों की खेती वहाँ पे होती थी। तो अब यहाँ पे ये कहा गया, is there a crop in this list that was not mention in chapter three. Chapter three में आपके से कौन से ऐसे क्रॉप को पढ़े हैं जो यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है, जो यहाँ पे मेंशन किया हुआ चैप्टर थ्री में मेंशन नहीं किया गया है। तो आई, आई थिंक आपने जो है कि राइस के बारे में, वीट के बारे में, बार्ले के बारे में आपने चैप्टर थ्री में पढ़ा है, सेसम और मस्टर्ड के बारे में पढ़ा होगा आई थिंक। लेकिन पल्सेज आई थिंक और शुगर केन के बारे में अब आप बताएँ कि क्या ये सही है। Okay, they made earthen pots, वो लोग जो है कि अर्थन पॉट्स वगैरह बनाते थे। Some of these were grey in colour, और वो लोग कलर में जो है ग्रे होते थे और वो कुछ जो है कि रेड होते थे। तो ये भी पा-, बताया क्वेश्चन आ सकता है कि जो भी अर्थन पॉट्स पाए गए हैं वो क्या किस कलर के होते थे, ग्रे के होते थे, रेड के होते थे कि ब्लैक के होते थे। तो आप ग्रे और रेड ऑप्शन पे ही क्लिक करेंगे, टिक लगाएँगे। On special type of pottery found and at this size as known as painted grey ware. तो बहुत सी, बहुत एक स्पेशल, अ, पॉटरी को भी पाया गया है जिसको लोग कहा करते हैं painted grey ware. Okay, as is obvious from the name these grey pots had painted design. और जो ग्रे, जो, जो ग्रे पॉट्स पाए गए हैं बहुत ही अच्छी डिज़ाइन में पाए गए हैं। Usually simple simple lines and geometric patterns, जो सिंपल लाइंस भी है, ज्योमेट्रिक पैटर्न्स भी उसमें मिले हुए हैं। ओके, अब हमने जनपदास के बारे में पढ़ लिया है। देखो जन, जन, जना के बारे में हमने पढ़ा है, जना के बाद हमने क्या पढ़ा है, जनपदास के बारे में पढ़ा है, जनपदास के बारे में पढ़ा है।
ओके, अब हम पढ़ेंगे महाजनपदास के बारे में। अब महाजनपदास क्या है, आप जैसे कि आप पढ़े आगे की क्लास में पढ़ेंगे कि महाजनपदास 16 थे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ 2-3 के ही जिक्र होंगे क्योंकि अभी से क्लास 6 की बुक आप पढ़ रहे हैं। आप जो है कि अपना बेस मजबूत करते जा रहे हैं। धीरे धीरे जब 6 7 8 बुक और 9 10 में पहुँचते जाएंगे, धीरे धीरे आपको सारी की सारी जानकारी इन्फॉर्मेशन मिलती जाएगी। तो अभी हम जो है कि क्लास 6 की बुक को समझते एज अ फ्रेशर समझते हुए पढ़ते हैं। ओके, महाजनपदास क्या है? महाजनपदास अबाउट 2500 ईयर्स अगो, 2500 साल पहले इसको पाया गया। सम जनपदास जो थे became more important than others. कुछ ऐसे भी जनपदास थे जो बहुत ज़्यादा दूसरे से इम्पोर्टेंट बनते हुए नज़र आ, आ रहे थे। And were known as Mahajanapadas. तो जो इम्पोर्टेंट थे दूसरों से ताकतवर फुल पावरफुल बनते हुए नज़र आए तो उनको महाजनपदास कहा जाने लगा। Some of these are shown on map 4, तो इनको जो है कि मैप 4 में दिखाया गया है। तो मोस्ट से महाजनपदास हैड अ कैपिटल सिटी, जो बहुत से ऐसे महाजनपदास थे जिनकी अपनी खुद की कैपिटल सिटी हुआ करती थी। Many of these were fortified. This means that huge walls of wood, bricks and stone were built around them. Okay, तो यहाँ मतलब ये है कि ये जो है कि महाजनपदास हैं तो इनके किनारे किनारे जो है कि दीवारों को बना दी गई थी ताकि अब बाहर से कोई आक्रमण ना हो सके। तो इस तरीके से उनको जो है कि महाजनपदास बोला गया, उसी को फोर्टिफाइड बोला जाता है। ओके, देखिए ये है इम्पोर्टेंट जनपदास और महाजनपदास एंड सिटीज़। यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि महाजनपदास 16 होते हैं, लेकिन यहाँ पे तो दिखाया गया है जैसे कि तक्षशिला है, ओके, अवंती है, उज्जैन है, कोसाली कोसाला है, ओके, यहाँ पे कोश, कौशाम्बी है, राजगिरी है, ओके, यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो है मगध है। ओके, मगध के बारे में आगे भी आपको सारी चीज़ें मिलती जाएंगी, लेकिन आप अभी मगध के वज्जी के बारे में पढ़ने की कोशिश करेंगे। Okay, Forts were probably built because people were afraid of attacks from other kings and needed protection. तो फोर्ट को बनाने का क्या रीज़न होता था? क्योंकि लोग डरा करते थे, लोगों दूसरे राजा के अटैक से लोग जरा डरा करते थे और उनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती थी, इसलिए फोर्ट वगैरह को बनाते थे और अपने शहर को, सिटी को, किंगडम्स को वो लोग फोर्टिफाइड कर दिया करते थे। It is also likely that some rulers wanted to show how rich and powerful they were by building really large and tall and impressive walls around their cities. तो बहुत से ऐसे भी राजा होते थे जो अपने आप को शो करना चाहते थे कि वो कितने ज़्यादा अमीर हैं या कितने ज़्यादा वो पावरफुल हैं, इसलिए वो लोग रियली लार्ज बिल्डिंग को बनाते थे। उसके बाद जो है कि बहुत लंबी लंबी दीवारों के इम्प्रेसिव वॉल्स को वो लोग बनाते थे अपने चारों तरफ की सिटी, सिटी को फोर्टिफाइड करने के लिए। Okay, also in this way the land and the people living inside the fortified Our area could be control more easily by the king. और ये भी था कि बहुत ही आसानी किंग के लिए बहुत ही आसान हो, आसानी होती थी उन लोगों को कंट्रोल करने के लिए जो लोग इस एरिया के अंदर रहा करते थे। ओके, जो लोग फोर्टिफाइड एरिया के अंदर रहा करते थे उन लोगों को कंट्रोल करने में बड़ी आसानी होती थी राजा के लिए। Okay, building such huge walls required a great deal of planning. जो बिल्डिंग बनाई जाती थी, जो चीज़ें बनाई जाती थी, उसके लिए एक ग्रेट डील ऑफ प्लानिंग की ज़रूरत, बहुत ही ज़बरदस्त प्लानिंग की ज़रूरत होती थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े ह्यूज वॉल्स आप बना रहे हैं, थाउजेंड्स या तो फिर लाख्स ऑफ ब्रिक्स की ज़रूरत पड़ती थी, ओके, या स्टोन्स की ज़रूरत पड़ती थी, ताकि उससे, उसके ज़रिए से आप उसको तैयार कर सके उस वॉल को। This in turn meant enormous labourer labours, okay, बहुत ही बड़े पैमाने पर लेबर की ज़रूरत पड़ती थी, provided possibly by thousands of men, women and children की ज़रूरत पड़ती थी, हज़ारों हज़ार लोगों की ज़रूरत पड़ती थी। And resources had to be okay found for all of this resources की भी ज़रूरत पड़ती थी। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप इस दीवार को देख सकते हैं, ये क्या है, ये fortification wall at Kaushambi. Kaushambi में एक ब-, बहुत ही बड़ी दीवार मिली है जो कि फोर्टिफिकेशन वॉल है, और इसको बनाया गया था कब, this is a picture of remains on of a wall made by made of bricks से, वो जो है कि ब्रिक्स से बनाए गए हैं, आप देख सकते हैं ब्रिक्स से इसको बनाए गए हैं। ओके, और ये जो है कहाँ पे पाया गया है, प्रेजेंट डे इलाहाबाद, इलाहाबाद आज का जो इलाहाबाद है वहाँ पे उसको पाया गया, जिसका नाम बदल गया है ना, पर प्रयागराज हो गया है उत्तर प्रदेश में। ये a part of it was probably built about 2500 years ago. ये कब पाया गया है, 2500 ईयर्स अगो, यानी कि 2500 साल पहले इसको बनाया गया था। इस वाल को किस तरीके से बनाया गया इसको आप और, अ, तरी अच्छे से देख ले, देख रहे हैं आप किस तरीके से इसको बनाया गया है इस वाल को। जाहिर सी बात है इतनी बड़ी बड़ी वॉल बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा लोगों की ज़रूरत होनी होती थी, ब्रिक्स की ज़रूरत होती थी। Okay, the new rajas now began maintaining armies. Okay, अब यहाँ पे नई बात आ रही है कि जो नए नए राजा उभर के सामने आ रहे थे वो आर्मी रखा करते थे, सोल्जर वगैरह रखा करते थे और उनको रेगुलर पेड, रेगुलर सैलरीज वगैरह पे करते थे और मेंटेन करते थे। By the king, king, king के द्वारा इसको मेंटेन किया जाता था थ्रू द ईयर, सालों साल तक इनको रखा जाता था। Some payments were probably made using punch marked coins. तो कब जो है कि, अ, उनको पेमेंट किस रूप में दिया जाता था, पंच मार्क कॉइन्स के रूप में दिया, दिया जाता था, जिसके बारे में एक किताब है, आ-, आगे की किताब जब आप पढ़ेंगे, ओके, तो जब आप एक किताब है उसमें जब आप आगे की किताब में जब आप एडवांस बुक को पढ़ेंगे तो आर्ट एंड कल्चर एक बुक है, उसको जब आप पढ़ेंगे तो उसमें क्या है कि एक चैप्टर है 21, उस चैप्टर में आप कॉइन्स के बारे में बहुत ही डिटेल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर, कर पाएंगे। ओके, आगे भी आप तो 84 पेज पे भी आप कॉइन्स के बारे में अच्छे से जान लेंगे और आगे चैप्टर 8 में भी आप इसके बारे में जान लेंगे कि किस तरीके के कॉइन्स हुआ करते थे, किस प्रकार के कॉइन्स वो लोग यूज़ किया करते थे। ओके, अब टैक्सेस, देखिए नई चीज़ है, टैक्सेस का भी इस्तेमाल का लोग उस वक्त इस यूज़ करना शुरू कर दिए थे। As the rulers of the Mahajanapadas, Mahajanapadas के जो रूलर्स हुआ करते थे वर बिल्डिंग ह्यूज फोर्ट्स, okay, maintaining big armies. जब बड़ी बड़ी बिल्डिंग को वो बना, बनाना शुरू कर दिए, फोर्ट्स को वगैरह बनाना शुरू कर दिए और फिर जो है कि आर्मी वगैरह रखना शुरू कर दिए, तो दे नीडेड मोर रिसोर्सेज, और उनको बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ने लगी। तो and they needed officials to collect this, तो उन लोगों ने टैक्स वगैरह लेना शुरू कर दिया। टैक्स को कलेक्ट करने के लिए ऑफिशियल्स वगैरह की भी ज़रूरत पड़ होने लगी, आदि अधिकारियों वगैरह की ज़रूरत पड़ने लगी। तो इस तरीके से लोग जो है कि आगे की ओर बढ़ना शुरू कर दिए। Instead of depending on occasional gifts brought by people, आपने पी-, पीछे क्या पढ़ा है कि लोग राजा के लिए पहले गिफ्ट वगैरह ला-, लाया करते थे, लेकिन अब जो है कि अब उसके ऊपर डिपेंड होने के बजाय अब लोग क्या करने, करने लगे, राजा ने जो है कि म-, महाजनपदास के उन लोगों ने स्टार्ट क्या कर दिया, रेगुलर टैक्सेस को कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। अब किसके से किससे किससे वो टैक्स लेते थे उसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। Taxes on crops were the most important, जो है कि जो टैक्सेस होते थे वो क्रॉप्स वगैरह पे लिया जाता था, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। दिस वाज बिकॉज, ये इसलिए क्योंकि मोस्ट पीपल वर फार्मर्स, उस वक्त बहुत जितने भी लोग थे फार्मर्स हुआ करते थे, क्योंकि टर्शरी सेक्टर था नहीं, इंडस्ट्रियल सेक्टर उस वक्त था नहीं, जिसकी वजह से टर्शरी और इंडस्ट्रियल सेक्टर ना होने की वजह से लोग किसमें इन्वॉल्व थे, फा-, फार्मिंग में इन्वॉल्व थे, जिसकी वजह से फार्मर्स से उन लो-, उन लोगों ने टैक्स लेना शुरू कर दिया। Usually the tax was fix at one six of what was produce, जो भी प्रोड्यूस किया जाता था उस पर वन सिक्स जो है कि, अ, टैक्स फिक्स था। Okay, this was okay known as भाग्य और शेयर, इसको क्या कहा जाता था, या तो भाग कहा जाता था या तो शेयर इसको कहा जाता था। दूसरा कौन था, there was taxes on craft person से भी लिया जाता था। This could have been in the form of labour, और ये किससे, कॉइन्स के लेबर, कॉइन्स के रूप में टैक्स लिया जाता था नहीं, बल्कि इसमें लिया जाता था लेबर के रूप में लिया जाता था। फॉर एग्जाम्पल अ वेवर और अ स्मिथ may have had to work for a day every month for the king. वहाँ पे होता क्या था कि भाई राजा के लिए हर महीने के एक दिन में एक दिन जो है कि वो राजा के यहाँ सर्व करना पड़ता था एज अ लेबरर। ओके, अब हर्डस से, हर्डस से Were also expected to pay taxes in the form of animals and animal produce. जो हर्डर्स हुआ करते थे वो भी टैक्स देते थे किस रूप में, एनिमल्स, एनिमल्स से प्रोड्यूस के, के प्रोड्यूस के फॉर्म में वो लोग टैक्स पे करते थे। Okay, there were also taxes on goods that were brought and sold. जो भी चीज़ें बेची या खरीदी जाती थी ट्रेडर, ट्रेड, ट्रेड के द्वारा, ओके, या ट्रेडर्स के ज़रिए खरीदी या बेची जाती थी, उस पर भी टैक्स लगते थे। और हंटर्स एंड गैदरर्स के, के ऊपर भी टैक्स लिया जाता था। Had to provide forest produce to the raja. तो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते थे उसको जो है कि देना राजा, राजा उन राजा को मिला करता था। जैसे कि आपने क्या पढ़ा, फार्मर्स के बारे में पढ़ लिया, आपने क्राफ्ट पर्सन के बारे में पढ़ लिया कि क्राफ्ट पर्सन भी टैक्स देते थे। आपने जो अलग-अलग हर्डर्स होते थे, जो आ, फिर उसके बाद जो लोग ट्रेडर्स थे वो भी, जो हंटर्स थे, जो गैदरर्स थे, वो, वो भी जो है कि राजा को टैक्स देते थे, अलग-अलग रूप में देते थे। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन किया गया है कि देखिए क्वेश्चन ये हो सकता है कि पीसी, पीसीएस यानी स्टेट पीसीएस के एग्जाम में ये क्वेश्चन, क्वेश्चन बनाया जा सकता है, इसीलिए एनसीईआरटी का पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Without a, without studying NCERT आप you can not crack the UPSC examination और पीसीएस एग्जामिनेशन। ओके, तो आपको एनसीईआरटी का पढ़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, एनसीईआरटी का पढ़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Okay, what do you think would have been provided by hunters and gatherers. तो आपको क्या लगता है कि हंटर और गैदरर्स के द्वारा का क्या चीज़ प्रोवाइड किया जा, जा रहा होगा? तो अब जैसे अब वही वहाँ पे हंटर्स और गैदरर्स को जैसे कि एनिमल्स वगैरह को हंट करते थे या गैदर को उन लोगों को गैदर कर लेते थे, फिर उसके बाद एनिमल्स वगैरह कोई भी ओकेशन पड़ता था या कोई भी सेरेमनी पड़ती थी राजा के यहाँ, तो राजा के यहाँ वो लोग या तो लकड़ी फ्रॉस फॉरेस्ट से प्रोड्यूस हुआ लकड़ी वगैरह जाकर दे दिया करते थे ताकि उससे खाना वाना बनाया जा सके, या तो कोई जानवर वगैरह जाकर वो लोग दे दिया करते थे as a tax. Okay, change changes in agriculture. अब धीरे धीरे क्या होने लगा, जब जनपदा से महाजनपद बनने लगे तो धीरे धीरे एग्रीकल्चर में चेंजेस आने लगे। तो अब वो चेंजेस क्या हैं, तो चेंजेस हैं, there were two major changes in agriculture around this time. Okay, was one was the growing use of iron plow ploughshares. अब वहाँ पे आयरन प्लाउशेयर का यूज़ होना शुरू हो गया था। Okay, this meant that heavy clay soil could be turn over better. बहुत ही अच्छे तरीके से सॉइल को टर्न करने का, हैवी, हैवी जो सॉइल होते थे, ज़मीन होते थे, जो मजबूत ज़मीन होते थे, उसको आयरन से प्लाउशेयर करने में बहुत ही आसानी होती थी। किससे? वुडन प्लाउशेयर से। वुडन प्लाउशेयर जो है कि उतनी अच्छे से जो है कि, अ, सिंचाई या जो है कि नहीं कर पाती थी। Okay, so that more grain could be produce, ताकि बहुत ही ज़्यादा ग्रेन प्रोड्यूस किया जा सके। अच्छा, प्रोड्यूस ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेन को प्रोड्यूस करने की, चिंता लोगों को क्यों होने लगी? क्योंकि आबादी ज़्यादा होने लगी, जनसंख्या बढ़ने लगी, जिसकी वजह से खाना की मांग ज़्यादा होने लगी, प्रो ग्रेन की मांग ज़्यादा होने लगी, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेन को प्रोड्यूस करने की कोशिश की जाने लगी थी। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आ सकता है कि क्या जनपदास या महाजनपदास में आयरन प्लाउशेयर का यूज़ होता था? तो जी हाँ होता था, वो वो शुरू हो गया था। तो क्या वेदास में होता, वैदिक काल में होता था? हाँ, वैदिक काल में भी आयरन का यूज़ होता था, लेटर वैदिक काल में भी आयरन का यूज़ होना शुरू हो गया था। लेकिन आप अगर कहें कि से जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है उस एरा में क्या आयरन का यूज़ होता था? तो बिल्कुल नहीं होता था। इसको ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। आप ऐसे कोई आप NCERT को पढ़ेंगे तो बहुत ही अच्छे से आपकी आपका आंसर भी तैयार होता जाएगा। ओके, आपसे कि ये तो पहला था। सेकंड क्या चेंजेस आए थे? People began transplanting okay paddy. This meant this instead of scattering scattering seed on the ground from which plants would sprout saplings were grown. Okay, उसको उगाया जाता था और प्लांट प्लांट फिर प्लांट किया जाता था फील्ड के अंदर। ओके, इस तरीके से सारी चीज़ें चेंजेस आने शुरू हो गए थे। This led to increase production, और यही वजह है कि बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्शन का इंक्रीज इंक्रीज होना शुरू हो गया था। Okay, as many more plants survive, इसी वजह से बहुत से प्लांट्स जो हैं सर्वाइव करने लगे थे। Okay, however it it was back back backing breaking work. Generally slave men and women, dasas and dasis जिसको कहा सकते कहा जा सकता है। दसास एंड दासिस जो होते थे, जो गुलाम होते थे, जो वो लोग जो लोग जो लोग सर्व करते थे राजा को, जो लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर्स थे, जिनको हम कम कम, कम क्रास कहा जाता है, उस वो लोग had to do this work, इन लोगों को ये काम करना पड़ता था। Can you think why kings would encourage this changes? तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए कितना खतरनाक क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में भी। Can you think why kings in Mahajanapadas या जनपदास वुड इंकरेज these changes, क्यों वो इन इन चेंजेस को इंकरेज करना चाहते थे? ओके, इसलिए ज़रूरत पड़ती थी कि इन चेंजेस को इसलिए राजा इंकरेज करते थे क्योंकि उन लोगों ने क्या, आपने क्या देखा कि पहले जन जना थे, जना के बाद जनपदा शुरू हुए, जनपदा के बाद फिर महाजनपदा शुरू हुए, इसकी वजह से पॉपुलेशन इंक्रीज़ होने लगी और जब पॉपुलेशन इंक्रीज़ होने लगी, जनसंख्याएँ बढ़ने लगी, जिसकी वजह से लोगों को खाना की ज़रूरत ज़्यादा पड़ने लगी। इसलिए राजा वहाँ का ये सोचने लगा कि भाई अगर हमें प्रजा को जीना जीने का अधिकार देना है तो भाई जाहिर से ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्रोड्यूस करना पड़ेगा ग्रेन वगैरह को। ओके, इसलिए इसको इंकरेज करना पड़ता था। ये क्वेश्चन इस तरह से आते हैं, आप इन सारी चीज़ों को समझते हुए पढ़िए। Okay, a closer look Magadh. अब देखिए मगध के बारे में हम पढ़ेंगे कि मगध क्या था। तो अगर आप find Magadh on map four page ना फोर्टी नाइन पर देखेंगे तो मगध जो है वो बन गया था क्या, बहुत ही इम्पोर्टेंट महा Mahajanapada in about in about two hundred years से दो साल, दो सौ सालों के अंदर अंदर जो है कि वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट महाजनपदा बन गया था। Many rivers such as Ganga and Son flowed through Magadh. Magadh के आसपास एरिए से जो है कि गंगा और सोन जो इसकी जो ट्रिब्यूटरी है वो रिवर जो है कि वहाँ से फ्लो करती थी। देखो गंगा, गंगा उसकी ट्रिब्यूटरी सोन है तो गंग ट्रिब्यूटरी किसे कहते हैं, पिछले चैप्टर में मैंने आपको बताया था। जैसे कि ये गंगा जा रही है और गंगा से फिर जो है कि गंगा में आके छोटी नदी आके जब मिल जाती है तो उसको ट्रिब्यूटरी कहते हैं गंगा की। इसी तरीके से सोन जो है गंगा की ट्रिब्यूटरी है, गंगा है, तो ये जो है किस एरिया में फ्लो करती थी, मगध वाले एरिया में फ्लो करती थी, जिसकी वजह से उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा सुविधा उपलब्ध हो गई थी। Was very important for for transport and water supply से और मेकिंग लैंड फर्टाइल। ओके, तो जिसकी वजह से नदियाँ होने की वजह से वो वहाँ पे आराम से ट्रांसपोर्ट हो जाता था। एक दो, एक, एक शहर से दूसरे शहर में आराम से लोग अपने सामान को ले जाया करते थे, ले आया करते थे और वाटर की सप्लाई भी हो जाती थी लोगों के लिए, ताकि उससे एग्रीकल्चर वगैरह की सुविधा, कृषि वगैरह की सुविधा, सिंचाई वगैरह की सुविधा आराम से हो जाती थी। और बहुत ही वो लैंड फर्टाइल हुआ करता था, जिसकी वजह से वो बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ मगध बन गया था। Okay, Magadh parts of Magadh were forested, और जो मगध के जो पार्ट्स होते थे वो बहुत ज़्यादा फॉरेस्टेड थे, जिसकी वजह से वहाँ पे एलिमेंट्स वहाँ पे मिल जाया करते थे। तो उन एलिमेंट्स को वो लोग कैप्चर करते थे और उसको ट्रेन करते थे ताकि वो लोग उसको आर्मी में ले जाया करें। तो फॉरेस्ट आपको बहुत सी चीज़ें और भी प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि wood of for building, wood वगैरह को किसके लिए, हाउस, हाउसेस को बनाने के लिए, कार्स को बनाने के लिए, कैरियर्स को बनाने के लिए वुड वगैरह भी वहाँ से अवेलेबल हो जाते थे। तो आपने क्या देखा कि यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाने की वजह से मगध बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट महाजनपदा बन गया था। और सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे ये है कि यहाँ पे there were iron ore mines in the region that could be tapped to make strong tools and weapons. Strong tools और वेपन्स वगैरह बनाने के लिए भी वहाँ पे आयरन और माइंस वगैरह भी मिल जा, मिल गई थी, जिसकी वजह से मगध इम्पोर्टेंट बन गया था। Magadh had two very powerful rulers. Magadh के अंदर जो है कि सबसे ज़्यादा दो पावरफुल रूलर्स गुजरे हैं, उसमें से एक बिंबिसार था और एक अजातशत्रु था। वो उसने क्या किया कि who use all possible means to conquer other Janapadas, दूसरे जनपदास को कंक्वेयर, उसके लैंड को कंक्वेयर करने का जो वो होता था वो सब उसने किया। ओके, कोशिश की। Mahajanapada Okay, Mahapad Mahapadmananda, Mahapadmananda was another important ruler. एक अलग दूसरा एक रूलर था, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर, जिसका नाम महापद्मनंदा था। महापद्मनंद जिसको आप हिंदी में कहेंगे, लेकिन इसको महापद्मनंदा इंग्लिश में कहा जाता है। वो रूलर, वो भी रूलर था। उसने क्या किया, वो ही extended his control up to the north west. Okay, north west, ये नॉर्थ है और वेस्ट है, इस एरिया में पूरा का पूरा कवर कर लिया था। Okay, part of the subcontinent Rajgir है। अब यहाँ पे तो यहाँ पे ये बात आ गई कि राजगिरी प्रेजेंट डे राजगीर जिसको कहते हैं, in Bihar was the capital of Magadh for several years. सालों साल से कैपिटल था किसका, मगध का, का क्या, राजगिरी। राजगिरी जो है कैपिटल था मगध का काफ़ी सालों तक। ओके, उसके बाद क्या हुआ, देखिए क्वेश्चन यहाँ पे आ सकते हैं बिंबिसार के बारे में, अजातशत्रु के बारे में, मगध में कौन सा जो मोर मोर इम्पोर्टेंट रूलर्स कौन से गुजरे हैं, तो वो हैं बिंबिसार है, अजातशत्रु है, और उसके बाद महापद्मनंदा भी हैं, जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा नॉर्थ वेस्ट तक इन्होंने अपना रोल को कंट्रोल किया हुआ था। ओके, और इसकी कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल राजगिरी रही है काफ़ी सालों तक। उसके बाद जो है आपको बताया जाएगा कि इसमें बाद में जो क्या हुआ कि capital was shifted in to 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 पाट पाट कहाँ पे, पाटलिपुत्र। इसको पाट, पाटलिपुत्र आज का जो पटना है उसी को पाटलिपुत्र कहते हैं कहते हैं। तो पाटलिपुत्र में वो शिफ्ट हो गया था राजगिरी से। क्वेश्चन इस तरह से बन सकते हैं। More than twenty three hundred years ago, तेईस सौ सालों के बाद जो है क्या हुआ, उससे ज़्यादा रूलर नेम अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर का भी जिक्र यहाँ पर आ गया कि एक अलेक्जेंडर था जो तेईस सौ साल पहले यहाँ पर आया हुआ था, और वो कहाँ का रहने वाला था, मैसिडोनिया। मैसिडोनिया में यूरोप के अंदर एक मैसिडोनिया है, वहाँ पे वो रहा करता था। Wanted to become a world conqueror, वो वर्ल्ड कॉन्क्वेयर बनना चाहता था, वर्ल्ड पूरी दुनिया को वो अपना हथियाना चाहता था और अपना वहाँ पे आ, अपनी हुकूमत वहाँ पे इस्टेब्लिश करना चाहता था। Of course he didn't conquer the world, उसने तो ऐसा नहीं कि कर लिया, लेकिन उसने नहीं कर पाया। But did conquer parts of Egypt, उसने इजिप्ट के पार्ट को भी और एशिया के पार्ट को कम से कम तो कर ही लिया था। पूरी दुनिया को तो नहीं कर पाया, लेकिन इजिप्ट के पार्ट को और एशिया के वेस्ट एशिया के पार्ट को उसने जो है कि कंक्वेयर कर लिया था। And came to the India Indian continent, जब उसने इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कदम रखा तो okay reaching up to the banks of the Beas. Beas एक रिवर है जो कि ब्यास रवि है, ब्यास है एंड सतलज है। ये दोनों तीन रिवर जो है इंडिया के टेरिटरी में आते हैं, और एक इंडस है, और जो तीन टेरिटरी जो तीन रिवर्स हैं वो पाकिस्तान की टेरिटरी में चले जाते हैं। ये एक अलग चैप्टर है। ओके, उसको ज्योग्राफी में आगे आने वाले चैप्टर नाइन टेन में बताया जाएगा। तो ब्यास जो है उसी का एक भाग है। तो ब्यास तक जब वो पहुँचे तो उन लोगों ने क्या सुना हुआ था, when he wanted to march further eastwards, तो वो अलेक्जेंडर क्या चाहता था कि वो भाई मार्च करे आगे, लेकिन उसके जो सोल्जर्स थे उसने मना कर दिया, उन्होंने मना कर दिया। क्यों? क्योंकि दे वर इसका स्केयर्ड, वो बहुत डरे हुए थे, इसलिए डरे हुए थे। They had heard the that the rulers of India had vast armies of foot soldiers, chariots and elephants. उन, उन लोगों ने क्या सुन रखा था कि भाई यहाँ का जो इंडियन आर्मी, इंडियन रूलर है उसने बहुत ज़्यादा आर्मी रखा हुआ है और उसके पास बहुत ज़्यादा जो है कि सोल्जर्स भी हैं और साथ ही साथ में उसके पास कैरियर्स, एलिफेंट्स वगैरह भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो वहाँ पे आने से मना कर दिए थे। Okay, in what ways were these armies different from those describe in the Rigveda. यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है कि भाई ऋग्वेद के अंदर यानी कि ऋग्वेद काल में जो भी आर्मी का डिस्क्राइब किया गया है वो इस, इस आर्मी से कितने ज़्यादा डिफरेंट थे। तो जाहिर सी बात है उस वक्त जो लेटर वैदिक काल ये और उसके पहले वाला जो ऋग्वेद था उसमें जो है कि ऋग्वेद में आर्मी वगैरह रखा नहीं जाता था। वो लोग असेंबली में आते थे, मिलते थे, लेकिन जो है वो लोग उस अपने लीडर को वहीं चुनते थे और वहीं जो बहादुर लोग होते थे जब भी वार वगैरह या पीस वगैरह की बात होती थी तो वो लोग जो है कि वो उस पर डिस्कस करते थे और उन्हीं लोगों में से लोगों को तैयार कर लिया जाता था। कोई रेगुलर आर्मी वगैरह नहीं हुआ करती थी ऋग्वेद में। ओके ओके, अब मैं अब जो बात होने वाली है, आपने मगध के बारे में पढ़ लिया, वज्जी के बारे में पढ़ लेते हैं। वज्जी भी एक जहाँ महाजनपदा था। ओके, जन while Magadha became a powerful kingdom, जबकि के जो है कि मगध एक पावरफुल किंगडम बन तो चुका था, लेकिन वज्जी जो है विद इस कैपिटल एट वैशाली, वैशाली के अंदर उसकी जो कैपिटल थी was under a different form of government, अलग अलग प्रकार के गवर्नमेंट उसके अंदर आते थे, नोन एज गना और संघास, और उनको क्या कहा जाना जाता था, गना और संघास जाना जाता था। तो देखो गना और संघा किसे कहते हैं, गना कहते हैं is use for a group that has many members, एक ऐसा ग्रुप जिसमें बहुत ज़्यादा लोग हुआ करते हैं उसको गना कहा जाता है। और संघा किसे कहा जाता है, संघा उसे कहा जाता है जिसमें मीन्स ऑर्गेनाइजेशन या एसोसिएशन, उसको गन संघा कहा जाता है। ओके, तो अब यहाँ पे आप गना और संघा जो है वो उसमें बहुत ही ज़्यादा रूलर्स पाए गए जाते थे। Sometimes even when thousands of men rule together, एक साथ हज़ारों लोग जो है कि उस पर रूल किया करते थे गना और संघा में। Each one was known as raja, हर एक अपने आप को राजा कहा कहा करता था। These rajas perform ritual together, वो लोग जो राजा थे वो लोग एक साथ मिलकर रिचुअल को परफॉर्म करते थे। They also met in assemblies, वो लोग असेंबली में मिला करते थे एंड डिसाइड किया करते थे कि what had to be done and how, क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। ओके, कोई भी चीज़ कैसे करना चाहिए through discussion and debate. Okay, discussion और डिबेट के द्वारा वो लोग इस चीज़ को डिसाइड किया करते थे। For example if they were attack by an enemy, अगर किसी दुश्मन के द्वारा उन पर अटैक किया जाता था तो they made to discuss what should be done to meet the threat. किस तरह से थ्रेट से मुकाबला करने के लिए हमें, अ, किस तरीके से हमें वो क्या अटैक करना चाहिए उनके ऊपर, उसके इसके ऊपर वो लोग डिस्कस करते थे। Okay, however women Dasas and Kamkarans, okay, Kamkaras could not participate in these assemblies से। तो आपने क्या अब इसमें क्वेश्चन आ सकता है कि भाई वीमन वीमन दसास और कमकरास तो छोड़े आप, तो हो सक, ये तो क्वेश्चन आई आसान है, लेकिन वीमन क्या असेंबली में पार्टिसिपेट करती थी? बिल्कुल नहीं कर, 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 करती थी। गना और संघा की असेंबली में वीमन को पार्टिसिपेशन नहीं मिलता था। Okay, both the Buddha and Mahavira, Buddha और महावीर जो है जिसके बारे में आप about whom you will read in chapter 6, आने वाले चैप्टर में आप इनके बारे में पढ़ेंगे। तो देखा आपने कि धीरे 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 NCERT जो है एक एक का जिक्र करते मेंशन करते जा रहा है और आपको धीरे धीरे चैप्टर में आने वाले क्लास में आने वाले चैप्टर में धीरे धीरे उसके बारे में बताता जाएगा। तो बिलोंग टू गनास और संघा, ये लोग किससे बिलोंग करते थे? बुद्धा और महावीर, वो लोग गना, गनास और संघा से बिलोंग करते थे। Some of most vivid descriptions of life in the Ganas can be found in Buddhist book. Buddhist book में कुछ ऐसे डिस्क्रिप्शन पाए गए हैं जिसके बारे में जिक्र किया जाता है। ओके, अब ये यहाँ पे जिक्र किया गया है कि उसी के बारे में बताएंगे। तो this is an account of the Vajjis from the Digha Nikaya, a famous Buddhist book which contains some of the speeches of the Buddha. Buddha की कुछ स्पीचेस को जो है उसमें रखा गया है उस किताब में। This were written down about 2300 year ago, तो 2300 साल पहले इसको जो है कि लिखा गया था। तो अब इसमें क्या पाया गया है, कुछ इसमें लिखा गया ये है कि अजातशत्रु एंड the Vajji, Ajatashatru एक था और वज्जी एक महाजनपदा था। तो Ajatashatru wanted to attack the Vajji, Vajji को वो उस पर अटैक कर, करना चाहता था। तो he sent his minister named Vassakara, Vassakara नाम का एक मिनिस्टर जो था उसको भेजा गया कहाँ पे, बुद्धा के दरबार में, to get his advice on the matter, कि भाई हम जो है वज्जी पे आक्रमण करना चाहते हैं, अटैक करना चाहते हैं, इस पर आपका क्या एडवाइस है, बुद्धा से लेना चाहता था। तो Buddha ask whether the Vajjis met frequently, तो बुद्धा जी ने पूछा कि ये बताओ कि वज्जी के जो लोग थे वो लोग फ्रिक्वेंटली मिलते हैं और वो लोग तो इन फुल असेंबली से क्या फुल असेंबली होती है। तो उस वक्त उन लोग उन्होंने जब ये सुना वह अजातशत्रु ने, तो उन्होंने कहा कि हाँ ऐसा ही वो लोग करते हैं। तो वो would to prosper as long as, वो लोग बहुत अच्छे तरीके से ये सारी चीज़ें करते हैं। तो उसमें कई चीज़ों का उन उन्होंने जिक्र किया, जैसे कि they held full and frequent public assembly से, वो लोग पब्लिक असेंबलीज को बहुत ही अच्छे तरीके से होल्ड करते हैं। They met and acted together, वो लोग एक साथ मिलते हैं और एक साथ एक्ट करते हैं। दे फॉलोड इस्टेब्लिश रूल, जो लोग वो जो रूल्स उन लोगों ने इस्टेब्लिश किया है उसको अच्छे से वो फॉलो करते हैं। They respected, supported and listen to adults, वो अपने बड़ों का को अच्छे से सुनते हैं, सपोर्ट करते हैं और इनको रिस्पेक्ट भी करते हैं। Vajji women were not held by force और कैप्चर, जो वज्जी के जो औरतें हैं वो लोग बाई फोर्स नहीं उनको कैप्चर किया जाता है। और चैतियाज लोकल जो श्रेन्स होते हैं were maintain in both towns and villages. Okay, wise saints who followed different beliefs uh, were respected and also allowed to enter and leave the country free, freely. देखिए ये कितनी अच्छी बात है कि उस वक्त जो जो वाइस संत थे उनको फॉलो किया जाता था, अलग-अलग बिलीफ को, बिलीफ को, और वो जो है कि उनके रिस्पेक्ट किया जाता था और उनको अलाउ किया जाता था इंटर करने के लिए कंट्री के अंदर। तो जो अलग-अलग प्रकार के जो संत, संत महा, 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 महात्मा हुआ करते थे उनको जो है कि सिटी वगैरह में आने का और रहने का, उनका रिस्पेक्ट करने का को भी फॉलो करते थे। ओके, अब यहाँ पे rajas of powerful kingdoms try to conquer the Sanghas, तो बहुत से राजा ऐसे थे जो के, जो संघास को कॉन्क्वेर करना चाह करने की कोशिश किए। This lasted for a very long time, और ये बहुत समय तक चला। Till about 1500 years ago, 1500 साल पहले हुआ क्या था कि when the last of the Ganas और संघास were conquered by the Gupta rulers. तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि संघा और गनास के जो, जो लोग थे उनको कॉन्क्वेर किसके द्वारा किया गया था, किस राजा किस रूलर के द्वारा, तो गुप्ता रूलर्स के द्वारा इनको कॉन्क्वेर किया गया था। कि अब किस रूलर्स के द्वारा किया गया था इसके बारे में आने वाले चैप्टर में, क्योंकि आप सिक्स चैप्टर सिक्स पढ़ रहे हैं इसके लिए आप इतना मत समझिए, सम, उतना मत परेशान होइए। आने वाले चैप्टर में आपको बस आप इतना जाने कि गुप्ता रूलर्स, रूलर्स के द्वारा इनको कॉन्क्वेर कर लिया गया था। About whom you will read in chapter 10, देखिए यहाँ पे ये बता दिया गया है कि इसके बारे में आप चैप्टर 10 में पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। ओके ओके वीडियो बहुत लंबी हो गई है, यहाँ पे अब वीडियो ख़त्म हो जाएगी, चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होने वाला है। Elsewhere find Greece and Athens in your atlas. देखिए यहाँ पे होता क्या है कि आप चैप्टर के लास्ट में आपको, आप तो पूरा चैप्टर अपने इंडिया के बारे में पढ़ रहे होते हैं, लेकिन चैप्टर के लास्ट में एक पेज में किसी दूसरे कंट्री के बारे में बताया जाता है, ताकि आप वर्ल्ड हिस्ट्री जब पढ़ें तो आने वाले वर्ल्ड हिस्ट्री आपके लिए आसान हो। तो अब यहाँ पे कहा जाता है ग्रीस और एथेंस के बारे में कि उसको आप एटलस में देखें वो कहाँ पर है। तो अराउंड 2500 ईयर्स अगो, देखिए यहाँ पर आ, इंडिया के अंदर 2500 ईयर्स अगो क्या हुआ था और इसी के पैरेलल जो है वर्ल्ड में क्या हुआ था, ये ये यही बताया बताने की कोशिश की जा रही है NCERT के द्वारा। तो the people of Athens set up a form of government which was called a democracy. वो उस गवर्नमेंट को क्या कहा करते थे, डेमोक्रेसी कहा करते थे। और वो सारे क्या होता था कि all free men over the age of thirty thirty were recognise और एज फुल सिटीज़न। तो अब हुआ क्या, होता क्या था कि जितने भी वहाँ के फ्री मैन होते थे और जो छत्तीस साल के ऊपर होते थे उनको फुल सिटीज़न माना जाता था। There was assembly that met at least forty times a year. और होता क्या था कि साल में कम से कम वो लोग चालीस बार तो मिलते ही थे और किसी भी चीज़ को वो डिसाइड करते थे, ऑन इम्पोर्टेंट मैटर्स को वो डिसाइड करते थे। All citizens could attend this meeting से, और जो सिटी सारे के सारे जो सिटीज़न थे वो इस मीटिंग को अटेंड करते थे। तो जाहिर सी बात है तीस साल के ऊपर के लोगों को सिटीज़न माना जाता था और वही लोग इसको अटेंड करते थे, यानी कि इससे नीचे के लोगों को नहीं अटेंड करने का मौका मिलता था इन मीटिंग्स को। ओके, और okay appoint appointments for many positions were made through lottery. All those who wanted to be chosen gave in their names. तो अब जो अपॉइंटमेंट्स होते थे अलग अलग प्रकार के जो पोजीशंस होते थे उसके लिए, तो वो लोग कैसे चूज़ किए जाते थे, लॉटरी के द्वारा चूज़ किए जाते थे। जो लोग चाहते थे कि भाई हम जो मिनिस्टर बने या हमारी अपॉइंटमेंट हो, तो वो लोग अपना अपना नाम देते थे और जिन लोगों का लॉटरी में नाम आता था उन लोगों को सिलेक्ट कर लिया जाता था। ओके, तो citizen was expected to serve in the army and the navy. तो जो सिटीज़न होते थे तीस साल के ऊपर लोगों के लोगों को सिटीज़न माना जाता था, उन लोगों को यह एक्सपेक्ट किया जाता था कि भाई वो लोग सर्व करेंगे आर्मी और नेवी वगैरह में। Have however women were not consider citizen. अब देखिए यहाँ पर कितनी बड़ी बात है कि वीमन को कंसीडर किया ही नहीं जाता था कि वो सिटीज़न है एथेंस की। ओके, आल्सो मेनी फॉरेनर्स, और जो बहुत से फॉरेनर्स होते थे जो यहाँ पे आके रहा करते थे या काम किया करते थे, उन as as merchants and craft person did not have rights as citizen. इनको सिटीज़न के राइट्स से प्राप्त नहीं थे। जो लोग फॉरेनर्स थे, जो क्राफ्ट पर्सन थे, जो लोग यहाँ पे आकर काम करते थे, उन लोगों को सिटीज़न का राइट टू सिटीज़न नहीं थी। Okay, besides there were several thousand slaves in Athens से, उसके अलावा भी एथेंस के अंदर बहुत ही ज़्यादा स्लेव भी रहा करते थे। Who work in mines mines fields thousands of and workshop workshop में वो लोग काम करते थे, हाउस होल्ड्स वगैरह में वो लोग, फील्ड वगैरह में, माइंस वगैरह में वो लोग काम करते थे, जो स्लेव हुआ करते थे। They too were not treated as citizen, इनको सिटीज़न के रूप में ट्रीटेड किया ही नहीं, ट्रीट किया ही नहीं जाता था। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये किया जा रहा है कि do you think this was a true democracy. आप ये बताइए कि आपको क्या लगता है कि ये ट्रू डेमोक्रेसी थी। तो इससे तो क्या पता चलता है कि भाई यहाँ पे स्लेव का स्लेव को रखा जाता था, जिनसे बहुत ही ब्रूटली काम करवाया जाता था, उनको सिटीज़न समझा ही नहीं जाता था, यहाँ तक कि आप औरतों को सिटीज़न मानते ही नहीं थे। तो ये कैसे ट्रू डेमोक्रेसी हो सकती है? बिल्कुल नहीं, ये डेमोक्रेसी है। और यहाँ पे जो भी लोगों का को चूज़ किया जाता था उनको जो है कि बाई लॉटरी चूज़ किया जाता था, जिसकी वजह से ये भी ये गलत है, हम तो इलेक्ट करवाएंगे। और आप जो है कि तीस साल के ऊपर के लोगों को सिटीज़न मानते थे, यानी कि तीस साल के नीचे के जो लोग थे उनको जो है कि आप सिटीज़न मानते नहीं थे। तो ये डेमोक्रेसी कैसे हो सकती है? तो जिससे ये पता चलता है, इन सारी चीज़ों से हमें इंफॉर्मेशन से हम इस आंसर को, इस क्वेश्चन का आंसर ये दे सकते हैं कि ये डेमोक्रेसी नहीं थी, क्योंकि ये ये सारी चीज़ें आप लिख देंगे। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट होता है। अब कुछ यहाँ पे डेट्स के बारे में दिया गया, इसके बारे में हम जान लेते हैं कि सम इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं कि न्यू काइंड्स ऑफ राजा से जो उभर के नए नए राजा जो उभर के सामने आए about three thousand years ago, तीन सौ तीन हज़ार साल पहले ये उभर के सामने आने लगे। महाजनपदास कब शुरू हुआ? तो, तो तेईस पच्चीस सौ साल पहले जो है शुरू हो गया। अलेक्जेंडर से invasion and composition of the Digha Nikaya, तो दीघा निकाया का जो कंपोजिशन था वो कब से शुरू, कब शुरू हुआ था? तेईस सौ साल पहले। And of the Ganas and Sangha, Gana Sangha कब ख़त्म हुए थे? वो पंद्रह सौ साल पहले ख़त्म हुए थे। किसके द्वारा ख़त्म हुए थे? जो गुप्ता रूलर थे, ओके, उनके द्वारा इनको ख़त्म कर दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे चैप्टर भी ख़त्म होता है। और अगर आपको ये चैप्टर एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो आप लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरा नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, आने वाली वीडियोस को आप इंजॉय कर सकें। और अगर इसमें कोई कमी रह गई तो आप इसको भी बताएं ताकि मैं उसको आने वाले वक्त में इसको दुरुस्त दुरुस्त कर सकूं। ओके, तो दोस्तों एक घंटे का हो गया है। जय हिंद।